सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे कि राशन कार्ड में हम लोग जब ऑनलाइन किसी प्रकार का correction, head of family, add member यानी कि किसी प्रकार का सुधार, परिवार के मुखिया को चेंज करना, नए सदस्य को जोड़ना, ऐसे कई सारे services है जो हम लोग ऑनलाइन करते हैं। और जब ऑनलाइन करने के 15-20 दिन बीत जाते हैं, इसके बाद भी हम लोग को अपडेट नहीं मिल पाता है कि मैंने जो correction किया है या फिर फैमिली मेंबर्स को ऐड किया है, आखिर वो कहां तक अप्रूव हुआ है। तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप सब ये सब का जो है ऑनलाइन स्टेटस को चेक करेंगे। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे हैं। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर ले और इसी तरह का न्यू अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग के इस ऑफिशियल पोर्टल पे आ जाना है। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दिया है, आप चाहे तो उस पर क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। जब आप लोग इस पोर्टल पे आ जाते हैं, अभी यहाँ पे आप लोग ऊपर में देख रहे होंगे कॉर्नर में ऑनलाइन का एक ऑप्शन है, इस पर कर्सर को लेकर के आना है। एंड उसके बाद यहाँ पे एक पॉपअप खुल जाता है जिसमें आपको सेकंड में ऑनलाइन आवेदन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करते हैं आप लोग ई आर सी एम एस अनुरोध वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। आप लोग चाहे तो यहाँ से एक न्यू राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे register to apply for ration card का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप लोग राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। और किसी कारण यदि आप लोग राशन कार्ड अप्लाई करते हैं और अचानक से लॉग आउट हो जाते हैं और आपके पास जो है रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो यहाँ पे सेकंड में जो मिल जाता है ऑलरेडी रजिस्टर्ड का एक ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है ऑफिशियल लॉगिन, यानी कि इसको जो है सिर्फ अधिकारी लोग ही यूज कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे कार्ड होल्डर लॉगिन है, जिसमें हम लोग लॉगिन होकर के किसी नए मेंबर को ऐड कर सकते हैं, नाम में परिवर्तन कर सकते हैं, डीओबी चेंज कर सकते हैं। ऐसा बहुत सारा चीज़ है जिसमें हम लोग चेंजिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट में मिल जाता है चेक एप्लीकेशन स्टेटस, यानी कि आप लोगों ने जो डीओबी चेंज करा या फिर किसी सदस्य को ऐड किए या फिर नेम में परिवर्तन किए, तो इस वाले ऑप्शन से आप लोग स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो स्टेटस चेक करने के लिए इस पर क्लिक कर लेना है। अब आप लोग स्टेटस यहाँ पे दो तरह से चेक कर सकते हैं। एक तो मिल जाता है आपको राशन कार्ड का ऑप्शन और दूसरा मिल जाता है एक्नॉलेजमेंट नंबर का। तो ये दोनों में से आपके पास जो भी अवेलेबल है उसको फिल कर लेना है। मेरे पास यहाँ पे राशन कार्ड है तो यहाँ पे हम राशन नंबर को इंटर कर लेते हैं। राशन नंबर भर लेने के बाद यहाँ पे जिस टाइप का कैप्चा है उसी तरह के कैप्चा को इंटर कर लेना है।
देन सर्च वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह से स्टेटस निकल कर आ जाता है, जिसमें आप लोग का डिस्ट्रिक्ट का नेम हो गया, विलेज का नेम क्या है, आप लोग किस डीलर से राशन उठाते हैं, ये सब डिटेल्स देखने को मिल जाता है। अब थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे देखेंगे तो रिक्वेस्ट डिटेल्स बाय बेनिफिशरी, यानी कि आप लोग का रिक्वेस्ट टाइप क्या था। जैसे कि मैंने यहाँ पे किसी के नेम में परिवर्तन किया था तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है नेम चेंज, यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाता है। तो इस प्रकार से जो है ऑनलाइन अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप से किसी भी राशन कार्ड के स्टेटस को चेक कर सकते हैं। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।